जब मैं इलेवेंथ स्टैंडर्ड में था तब मैं हमेशा अपने आप को एज अ डिप्रेस्ड इंसान देखता था, लेकिन ऑब्वियसली मैं कभी भी ऐसा बोलता नहीं था अपने फ्रेंड्स को या तो फिर अपनी फैमिली को कि मैं डिप्रेस्ड हूँ। लेकिन मेरे एक्शंस एंड मेरे फेशियल एक्सप्रेशन इस तरीके से मैं डिराइव करता था कि सामने वाले लोग को आसानी से पता चल जाए कि मेरी लाइफ में कुछ गड़बड़ है और मैं डिप्रेस्ड हूँ। depression जो वर्ड है वो मुझे हमेशा से बहुत अजीब सा लगता था, इसलिए मैं कभी भी ऐसा बोलता नहीं था कि मैं डिप्रेस्ड हूँ। लेकिन हाँ, अगर मैं अपने सुपर इंटेलेक्चुअल ब्रेन के साथ पास्ट में ट्रैवल करूँ तो फिर मैं बोल सकता हूँ कि तब मैं अपने आप को डिप्रेस्ड बोलता था। डिप्रेस्ड लोगों की मेन प्रॉब्लम ये होती है कि वो अपने आप को हमेशा एज ए डिप्रेस्ड इंसान देखते हैं। इसका मतलब ये है कि उन्होंने अपने आप की, अपनी स्पिरिट की ये आइडेंटिटी बना डालते हैं कि वो लोग एक डिप्रेस्ड पर्सन है। अगर आप लोग हमेशा हंसते रहोगे एंड अपने आप को कभी ऐसा बोलोगे नहीं कि आप एक डिप्रेस्ड पर्सन हो, तो फिर आप लोग कभी डिप्रेस्ड नहीं बन सकते, क्योंकि आप अपने ब्रेन को इस तरीके से वायर कर सकते हो कि आप जो भी बोलते हो एंड जिस भी तरीके के फेशियल एक्सप्रेशंस करते हो उस तरीके से आपके ब्रेन के अंदर केमिकल्स प्रोड्यूस होते हैं। सो, अगर आपके एक्शंस अच्छे होंगे, अगर आपके फेशियल एक्सप्रेशंस अच्छे होंगे, अगर आप इस तरीके से बिहेव करोगे जिस तरीके से एक हैप्पी इंसान बिहेव करता है, तो फिर आप टेक्निकली हैप्पी बन जाओगे। उसके लिए थोड़ा टाइम लग सकता है क्योंकि आपके अंदर जो depression के केमिकल्स होंगे वो अभी भी थोड़े से रह जाएंगे। लेकिन जिस तरीके से आप अपने आप को बार बार ये कहते रहोगे कि आप डिप्रेस्ड इंसान नहीं हो, वैसे धीरे धीरे आप अपने depression को क्योर कर सकते हो। इसको आइडेंटिटी चेंजिंग करना बोलते हैं। आप अपने ब्रेन को रिवायर कर सकते हो, लेकिन ये करना आजकल कुछ ज़्यादा ही मुश्किल होने लगा है क्योंकि आप लोग depression को प्रमोट करते हो। ये आपको पता नहीं है कि आप depression को प्रमोट करते हो, लेकिन आप लोग करते हो इनडायरेक्टली। आप लोगों को प्रोबेबली डिप्रेस्ड रहना भी नहीं है, लेकिन आपके एक्शंस इस तरीके के होते हैं कि आप लोगों को मजा आने लगता है डिप्रेस्ड रहने में। मैं ये बोल नहीं सकता टेक्निकली कि आपको मजा आने लगता है डिप्रेस्ड रहने में, लेकिन आपके जो एक्शंस होते हैं वो इसी तरीके के होते हैं कि आप लोगों का depression कभी भी क्योर नहीं हो सकता। अब मान लो कि आप Instagram में रील्स स्क्रॉल कर रहे हो, तो फिर जो भी depression की रील्स आएगी, depression की रील्स बहुत अजीब सी होती है क्योंकि मैंने वो रील्स देखी है जब मैं इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में था, तब मैं उस तरीके की रील्स को बहुत कंज्यूम करता था क्योंकि मैं उस रील से रिलेट कर पाता था। एंड हम लोगों को वैसे ही रील पसंद आती है जिन रील्स के साथ हम लोग अपने आप को रिलेट कर पाते हैं। आप लोगों ने इस तरीके की रील्स बहुत देखी होगी अपनी फीड्स के अंदर कि किसी लड़की ने आकर आपका हार्ट ब्रेक कर दिया है एंड बैकग्राउंड में एक अच्छा सा म्यूजिक बज रहा है, एक बहुत डिप्रेस्ड वाइब्स आ रही है, सब कुछ डार्क है। एंड फिर आपके फीड्स के अंदर रिलेशनशिप्स की भी रील्स एंड पोस्ट आने लगेगी ताकि Instagram उस चीज़ के ऊपर ज़्यादा अच्छी तरीके से कैपिटलाइज कर सके। Instagram का मेन मकसद यही है कि किस तरीके से वो लोग आपको अपने प्लेटफॉर्म के ऊपर ज़्यादा देर तक रख सकते हैं। एंड because आप लोग इन रील्स एंड इन पोस्ट को देखकर एडमायर होते हो, आप टेक्निकली एडमायर नहीं होते हो, लेकिन आपको उस चीज़ को चाहिए होता है अपनी लाइफ के अंदर, लेकिन वो चीज़ आपकी लाइफ में एक्चुअल में नहीं होती। इसलिए आप फ़ोटोज़ एंड वीडियोज़ से अपने ब्रेन के अंदर इमेजिनरी सिनेरियोज क्रिएट करते हो, जिसकी वजह से आप प्रिटेंड करते हो कि आपकी लाइफ में वो सारी चीज़ें हैं। एंड फिर जब आप सोने जाते हो तब आपको पता चलता है कि आपकी लाइफ में वो सारी चीज़ें नहीं हैं एंड आप कितने डिप्रेस्ड हो। ये सारी चीज़ें कनेक्टेड है, सोशल मीडिया एंड depression एक तरीके से कनेक्टेड है। ये सारी चीज़ें आप लोगों को पता होनी चाहिए कि किस तरीके से सोशल मीडिया आपके depression को प्रमोट कर रहा है, किस तरीके से सोशल मीडिया आपको एंड आपके depression को सेपरेट नहीं होने दे रहा है। लेकिन इस चीज़ को अच्छी तरीके से एनालाइज करने के लिए आपको थर्ड पर्सन व्यू पॉइंट में जाना पड़ता है, लेकिन उस चीज़ को करने के लिए आपको टाइम अकेले स्पेंड करना पड़ता है। लेकिन आजकल हम लोग अलोन नहीं रह सकते हैं, स्पेशली जब हम लोग अलोन रहते हैं तब लोग ये बोलने लगते हैं कि मैं लोनली फील कर रहा हूँ। आप लोग एक्चुअल में लोनली फील नहीं कर रहे हो, आप बस अपनी कॉन्शियसनेस को अच्छी तरीके से एक्टिवेट नहीं कर पा रहे हो। आप लोग अपने ब्रेन के साथ, अपने थॉट्स के साथ टाइम स्पेंड नहीं कर पा रहे हो। आप लोग बस ये सुनो अच्छी तरीके से, आप लोग अपने खुद के ब्रेन के साथ, अपने खुद के थॉट्स के साथ टाइम स्पेंड नहीं कर पा रहे हो। आपको ये चीज़ पता लगने लगती है कि आपकी लाइफ में एक्चुअल में क्या-क्या चीज़ें बुरी हैं, जिन चीज़ों को आप फिक्स कर सकते हो लेकिन आप उन चीज़ों को फिक्स नहीं कर सकते, क्योंकि रील्स स्क्रॉल करना बंद करना होगा आपको उसके लिए, यूट्यूब पर मोटिवेशनल वीडियोस देखना बंद करना होगा आपको। जब आप वो सारी बुरी चीज़ें करना बंद करोगे फिर आपकी एक छोटी सी वो जो हैबिट होगी जिसकी वजह से आपका depression आपकी लाइफ के साथ अटैच्ड है, उस चीज़ को आप तभी सेपरेट कर पाओगे जब आप इन सारी बुरी बुरी चीज़ों को अपनी लाइफ में से निकालोगे। लेकिन आप ये सारी चीज़ें फर्स्ट प्लेस पर करते ही नहीं हो, क्योंकि आप लोग अपने ब्रेन के साथ टाइम स्पेंड नहीं करना चाहते हैं। किसी रीज़न की वजह से आजकल जब भी हम चेयर के ऊपर अकेला बैठे होते हैं या तो फिर बेड के ऊपर सिर्फ सोते सोते कुछ सोच रहे होते हैं, तो फिर कोई दूसरा आदमी अगर हमें देख रहा होगा तो फिर उसके मन में सबसे पहला थॉट यही आ रहा होगा कि वो इंसान शायद अपनी लाइफ के साथ सैड है एंड उसके लाइफ में कुछ बुरी चीज़ें हो रही है। जब भी हम अकेले टाइम स्पेंड करते हैं, जब भी हम बैठ के कुछ सोच रहे होते हैं, तब सामने वाला इंसान, उसके साथ साथ हमारा खुद का ब्रेन सबसे पहले यही थॉट प्रोड्यूस करता है कि हमारी लाइफ में कुछ बुरी चीज़ हो रही है। लेकिन हमें ये समझना होगा कि एक्चुअल में जब हम अकेले बैठे होते हैं, जब अपने थॉट्स को एनालाइज कर रहे होते हैं, उनके ऊपर मेडिटेट कर रहे होते हैं, तो वो चीज़ एक्चुअल में बुरी नहीं है। उन चीज़ों को करके आप अपने आप को कंसेप्चुअलाइज कर रहे हो, आप अपने आप को बुक के ऊपर लिख रहे हो, जिसकी वजह से आप अपने आप को ज़्यादा अच्छी तरीके से समझ सकते हो। ये चीज़ एक्चुअल में बुरी नहीं है, लेकिन अब because सारे लोग बहुत वीक हो चुके हैं, उन लोगों की स्पिरिट इतनी अच्छी नहीं है, वो लोग गॉड के ऊपर विश्वास नहीं करते हैं, इन सारी चीज़ों की वजह से अब जब भी आप अकेले बैठे होते हो तब आपके मन में सबसे पहला यही थॉट आता है कि शायद आप सैड हो, जबकि आपके मन में ये विचार आना चाहिए कि एक्चुअल में आप अपने ब्रेन को ज़्यादा अच्छे तरीके से समझने की ट्राई कर रहे हो। इस चीज़ को लेकर आपको ज़्यादा खुश होना चाहिए। लोनलीनेस एक्चुअल में बुरी चीज़ नहीं है। लोनलीनेस के ऊपर आप कैपिटलाइज कर सकते हो अगर आप उसको कंट्रोल कर सकते हो तो।
लेकिन उसको कंट्रोल करने के लिए आपको अपने ब्रेन को ज़्यादा अच्छी तरीके से जानना होगा। एंड अगर आपको अपने ब्रेन को ज़्यादा अच्छी तरीके से जानना है तो फिर आपको अकेले टाइम स्पेंड करना होगा। एंड सिर्फ अकेले टाइम स्पेंड करना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि अब नॉर्मल इंसान का ब्रेन इतना ताकतवर नहीं है कि वो सिर्फ अगर एक जगह पर बैठा होगा तो फिर वो कॉन्स्टेंटली अपने थॉट्स को एनालाइज कर पाएगा एंड सोच पाएगा कि उसकी लाइफ में एक्चुअल में क्या क्या वो बुरी चीज़ है जो अगर वो फिक्स कर दे तो फिर उसकी लाइफ एक्चुअल में सही हो सकती है। वो अपने लिए एक गोल्स प्रोड्यूस कर सकता है एंड उन गोल्स के ऊपर वो वर्क कर सकता है, किस तरीके से वो लेवल अप हो सकता है अपनी लाइफ में। इन सारी चीज़ों को अब नॉर्मल इंसान बैठ कर नहीं सोच सकता, जिसकी वजह से अगर एक नॉर्मल इंसान सैड फील कर रहा होगा तो फिर वो अपने फ्रेंड्स के पास जाएगा एंड अपने फेस के ऊपर इस तरीके के एक्सप्रेशंस लाएगा जिसकी वजह से उसका जो फ्रेंड होगा वो मजबूर हो जाएगा उसको पूछने के लिए कि तुझे क्या हुआ है, तू इस तरीके से एक्ट क्यों कर रहा है, तेरे चेहरे पर इतनी नमी सी क्यों छाई हुई है, तेरी लाइफ में कुछ बुरा तो नहीं हो रहा ना, तो ठीक तो है ना। आप लोग ये सारी चीजें जानबूझकर करते हो, लेकिन आपको ये पता नहीं होता कि आप ये जानबूझकर कर रहे हो एंड एक्चुअल में आपको सिर्फ अटेंशन चाहिए। आप अपनी सैडनेस को अपने खुद के दम पर कंसेप्चुअलाइज नहीं कर सकते, उसके सॉल्यूशन अपने खुद के दम पर नहीं ला सकते, इसलिए आपको ये एक्सप्रेशंस के थ्रू करना पड़ता है। एंड फिर जब आपका फ्रेंड आपको पूछने लगेगा कि तू इस तरीके से एक्ट क्यों कर रहा है, फिर आप उसके साथ कंसेप्चुअलाइज करोगे कि आपकी लाइफ में वो जो बुरी चीज है उसको किस तरीके से आप दोनों मिलकर सॉल्व कर सकते हो। ये सिर्फ दूसरा सिनेरियो है कि किस तरीके से आप लोग अपने depression को सॉल्व कर सकते हो। पहली चीज है कि आप लोग अपने खुद के ब्रेन के साथ मेडिटेट कर सकते हो एंड खुद सॉल्यूशंस ला सकते हो कि आपकी लाइफ में एक्चुअल में क्या-क्या बुरी चीज चल रही है, जिस चीजों को आप लोग आसानी से सॉल्व कर सकते हो लेकिन आप नहीं कर रहे हो क्योंकि वो चीज करना मुश्किल होता है। दूसरा सॉल्यूशन ये है कि आप लोग इनडायरेक्टली अपने फेस के ऊपर ये सारे एक्सप्रेशंस लाओ एंड इस तरीके से एक्ट करो जिसकी वजह से आपका फ्रेंड मजबूर हो जाए आपको पूछने के लिए कि आप डिप्रेस्ड क्यों हो, आप सैडनेस के इमोशंस क्यों फील कर रहे हो। एंड अब तीसरा सिनेरियो ये है, सबसे बेस्ट, मेरा फेवरेट है। तीसरा सिनेरियो ये है कि जब भी आप किसी भी तरीके के इमोशंस फील करते हो जिसके साथ आप इतना फ्रेंडली नहीं हो, आपको पता नहीं है कि एग्जैक्टली क्या बुरा हो रहा है आपकी लाइफ में, तो फिर आपको ये चीज़ करनी चाहिए। एक रूम में जाना चाहिए जिस रूम में कोई ना हो एंड फिर आपको एक बुक लेनी है, एक पेन लेनी है एंड फिर लिखना स्टार्ट कर देना है। आपको सबसे पहले किसी तरीके का क्वेश्चन पूछना होगा कि समथिंग लाइक this, like मैं एग्जैक्टली क्यों इस तरीके से बिहेव कर रहा हूँ, मेरे लाइफ में एग्जैक्टली क्या बुरी चीज़ चल रही है जिसकी वजह से मैं डिप्रेस्ड फील कर रहा हूँ। ये चीज़ ज़्यादा अच्छे तरीके से शायद लड़के लोग कर सकते हैं क्योंकि लड़कियों को ज़्यादा एनकरेजमेंट चाहिए होती है, जबकि लड़के को रियलिटी फेस करनी पड़ती है। अगर आप लड़के हो तो फिर आपको ये समझना होगा कि अगर आप सैड हो, अगर आप डिप्रेस्ड हो तो फिर सचमुच में आपकी कोई केयर नहीं करता, किसी को भी इतनी चिंता नहीं है आपकी कि आपको आके पूछे कि आपको एग्जैक्टली क्या हो रहा है।
मे बी आप जब ये दूसरी चीज़ करोगे, अपने फेस के ऊपर इस तरीके के एक्सप्रेशंस लाओगे जिसकी वजह से आपके फ्रेंड्स आपको पूछ सकते हैं, लेकिन याद रखना वो भी आपको एक या दो बार ही पूछेंगे। अगर आपके फ्रेंड्स सचमुच में मैस्कुलिन मैन है तो फिर वो आपको बार बार इस चीज़ को नहीं पूछते रहेंगे कि एग्जैक्टली आपकी लाइफ में क्या बुरी चीज़ हो रही है, क्योंकि मैस्कुलिन मैन आपके पास से ये चीज़ एक्सपेक्ट करते हैं, हमेशा एक्सपेक्ट करते हैं कि अगर आपके इमोशंस में कुछ भी गड़बड़ हो तो फिर आप इतने केपेबल होने चाहिए कि उन इमोशंस को आप कंट्रोल कर सको। एंड अगर आप उन इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर सकते तो फिर आप मैस्कुलिन मैन नहीं हो, क्योंकि स्टोइसिज्म का सबसे पहला रूल यही है कि आपको अपने इमोशंस को कंट्रोल करना है एंड उन इमोशंस को इस तरीके से ड्राइव करना है जिसकी वजह से वो आपको फ्यूल दे। एंड जब आप उस फ्यूल को इस तरीके से यूज़ करने लगोगे कि आप ज़्यादा आसानी से अपने गोल के करीब पहुंच पाओ, आप ज़्यादा इजीली पूरे दिन काम कर पाओ, तब आप सचमुच में एक मैस्कुलिन मैन बन सकते हो। वो सिर्फ एक पार्ट है मैस्कुलिन मैन बनने का, और भी कई सारी चीज़ें करनी पड़ती हैं। ये मैंने थोड़ी अजीब तरीके से बोला है, मुझे पता है, लेकिन मुझे नहीं पता कि इससे अच्छे मैं किस तरीके से इसको रिप्रेजेंट कर सकता हूँ आप लोगों के सामने। सो हाँ, ये एक तरीके से रोड मैप है कि किस तरीके से आप ज़्यादा मैस्कुलिन मैन बन सकते हो। ये सिर्फ एक पहला स्टेप है, अपने इमोशंस को कंट्रोल करना सिर्फ एक पहला स्टेप है जो आपको आना चाहिए। ऑलराइट, depression किस तरीके से होता है एंड किस तरीके से आप depression को एनकरेज कर रहे हो सोशल मीडिया के थ्रू एंड अपने एक्शंस के थ्रू, ये सारी चीजें आपको पता चल गई है। अब अगर आपको अपने depression सचमुच में क्योर करना होगा तो फिर आप अपना depression क्योर कर दोगे, लेकिन अगर आपको डिप्रेस्ड रहना होगा, अगर आपको अटेंशन चाहिए होगी अपने फ्रेंड्स के पास से, क्योंकि आपके फ्रेंड्स भी फेमिनिन है एंड उन लोगों की लाइफ में भी एक ऐसा कॉन्क्रीट गोल नहीं है जिसको अचीव करने के लिए आपके फ्रेंड्स पूरे दिन मेहनत कर रहे हो, तो फिर वो फ्रेंड्स भी आप लोगों को बार बार पूछते रहेंगे कि तुझे क्या हुआ है। अगर आपके फ्रेंड्स भी आपकी तरह है, एक नॉर्मल इंसान है, तो फिर आप सचमुच में रुइंड हो। आपको ताकतवर फ्रेंड्स चाहिए होता है खुद ताकतवर बनने के लिए, एंड अगर आपको ताकतवर बनना है लेकिन आपके फ्रेंड्स ताकतवर नहीं है तो फिर आपको उनको छोड़ना होगा। ऑफकोर्स आप उनको बोल सकते हो कि सेल्फ डेवलपमेंट की जर्नी ज़रूरी है, तुझे भी अपने ब्रेन के ऊपर, अपने स्पिरिट के ऊपर वर्क करना चाहिए। एंड अगर आपके 10 फ्रेंड्स होंगे तो फिर उनमें से एक या दो फ्रेंड आपकी बात मानेगा एंड आपके साथ आएगा। लेकिन ध्यान रखना, ये मैंने 10 फ्रेंड्स में से एक दो लोगों को चूज किया है। अगर आपका फ्रेंड सर्कल ऑलरेडी बहुत कम है, उनकी क्वांटिटी बहुत लो है, तो फिर चांसेस है कि आप अकेले ही रह जाओगे, जिसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए आपको, क्योंकि अभी आपका मेन मकसद यही है कि आप अपने आप के ऊपर काम करो ताकि आप फ्यूचर में अपनी एक अच्छी फैमिली डेवलप कर सको एंड एज अ मैन आप ग्रो हो। याद रखना, हर लड़का तभी सबसे ज़्यादा खुश रह सकता है जब वो एक बहुत बड़ा गोल डिसाइड करे अपने आप के लिए एंड पूरी ताकत से उस गोल को अचीव करने की ट्राई करें। अगर आपके पास ऐसा गोल नहीं है, अगर आपके फ्रेंड्स के पास ऐसा गोल नहीं है एंड आप जेन्युइनली चाहते हो कि आप अपने फेस के ऊपर इस तरीके के एक्सप्रेशंस लाओ जिसकी वजह से आपको अटेंशन मिले, तो फिर आप रुइंड हो। ये आपकी ड्यूटी है कि आप अपने इमोशंस की देखभाल करो। आपको अपने इमोशंस को समझना होगा एंड उनको कंट्रोल करना होगा ताकि वो आपको फ्यूल करे। आपके इमोशंस की वजह से आपको पूरी रात आपकी फीमेल फ्रेंड्स के साथ बात करने की ज़रूरत नहीं है। आप लोगों को उनको बताने की ज़रूरत नहीं है कि आपकी लाइफ एग्जैक्टली क्यों बेकार है एंड आपकी लाइफ में क्या-क्या चीज़ें बुरी जा रही है, क्योंकि अगर आप ये चीज़ करोगे तो फिर पहली बात तो ये भूल ही जाना कि आपकी फीमेल फ्रेंड्स आपकी तरफ अट्रैक्टेड है इसलिए आपको सिंपैथी दे रही है, वो बस टाइम पास कर रही है एंड उन लोगों को जेन्युइनली आपकी कुछ केयर नहीं है। एंड दूसरी बात, अगर उनमें से एक भी फीमेल फ्रेंड्स की तरफ आप अट्रैक्टेड हो एंड वो आपकी क्रश है तो फिर भूल जाना कि वो आपको हाँ बोलेगी, क्योंकि वो ऑलरेडी छूट चुकी है। मैं डिप्रेस्ड नहीं हूँ एंड मैं कभी भी डिप्रेस नहीं हो सकता, क्योंकि मैं अपने आप को कभी भी इस तरीके के सेंटेंसेस से आइडेंटिफाई करता ही नहीं हूँ कि मैं एक डिप्रेस्ड इंसान हूँ, मैं सैड हूँ, मैं थक चुका हूँ। इस तरीके के सेंटेंस मैं कभी भी नहीं बोलता, ना तो अपने भाई को बोलने देता हूँ ना तो अपने फ्रेंड को बोलने देता हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि वो भी पावरफुल है। वो इस तरीके की चीज़ें कभी नहीं बोलते, ना तो मैं बोलता हूँ। सो, पहला स्टेप तो ये है कि आपको वीक सेंटेंसेस बोलना बंद करना होगा। दूसरा स्टेप ये है कि आपको लिखना स्टार्ट करना होगा एंड अपने इमोशंस को कंसेप्चुअलाइज करना होगा एंड इमोशंस को इस तरीके से यूज करना होगा कि वो आपको फ्यूल दे। हर प्रॉब्लम का अगर आपको सॉल्यूशन ना मिले तो भी चलता है, लेकिन उस प्रॉब्लम को अगर आप थर्ड पर्सन व्यू पॉइंट में जाकर देख सकते हो कि एग्जैक्टली इस प्रॉब्लम को अगर मैं दूसरे पर्सपेक्टिव से देखूँ तो फिर ये एक्चुअल में प्रॉब्लम जैसा लग भी नहीं रहा, इस प्रॉब्लम को एक्चुअल में मैं अपने काम के लिए यूज़ कर सकता हूँ। सो ये एक्चुअल में प्रॉब्लम है ही नहीं। किसी लैंग्वेज में इस चीज़ को प्रॉब्लम बोला जा सकता है, लेकिन अगर मैं इसको किसी अलग तरीके की लैंग्वेज से बोलूँ एंड अलग वर्ड्स यूज़ करूँ तो फिर ये प्रॉब्लम हो ही नहीं सकती। ऑलराइट, सो अब कंटेंट कंज्यूम करना बंद करो, पेन एंड पेपर लो एंड अपने आप को, अपने थॉट्स को, अपने ब्रेन को, अपने स्पिरिट को अच्छी तरीके से कंसेप्चुअलाइज करो उस पेपर के ऊपर। फिलहाल इस वीडियो के लिए इतना ही। बाय the way, मैंने एक MoggersBlue Print करके कोर्स बनाया है जिसके अंदर मैं बता रहा हूँ कि किस तरीके से आप अच्छी जॉ लाइन बना सकते हो। सो, अगर आपको अच्छी जॉ लाइन चाहिए, एक अच्छा फेशियल स्ट्रक्चर चाहिए, तो फिर लिंक आपको कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी।